हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel eteacher में। दोस्तों लेकर आए हैं ज़रूरी जानकारी इस वीडियो में सभी शिक्षक साथी, कर्मचारी और छात्रों के लिए। तो दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में अनलॉक फोर की गाइडलाइन को लेकर। इकतीस अगस्त को अनलॉक फोर की गाइडलाइन आ रही है और ऐसे में स्कूल कॉलेज खुलने को लेकर जो विभिन्न तरह की बात चल रही है कि स्कूल कॉलेज कब कब खुलेंगे, तो अनलॉक फोर की जो गाइडलाइन आ रही है दोस्तों उसमें भी यही तैयारी चल रही है कि स्कूल कॉलेज अभी तक नहीं खुलेंगे, यानी फ़िलहाल बंद रहेंगे, क्योंकि केंद्र सरकार राज्यों को विकल्प देगी। तो राज्यों को विकल्प देगी केंद्र सरकार और शुरू हो सकती है इस गाइडलाइन में मेट्रो सेवा खुल सकते हैं, सिनेमा हॉल, मल्टीप्लेक्स पर पाबंदी रहेगी जारी। तो अनलॉक फोर की गाइडलाइन की तैयारी चल रही है, ऐसे में स्कूल कॉलेज फिलहाल बंद रहेंगे ऐसी बात आ रही है। सामने दिखा देते हैं आपको पूरी खबर कि देश में बढ़ रहे तेजी से कोरोना संक्रमण के बीच जो है केंद्र सरकार द्वारा अनलॉक फोर की तैयारी शुरू कर दी गई है और सूत्रों की माने तो अनलॉक फोर में भी स्कूल कॉलेज बंद रह सकते हैं। ये बड़ी बात है, स्कूल कॉलेज फिलहाल अभी नहीं खुलेंगे। वहीं मोदी सरकार सोशल डिस्टेंसिंग और अन्य नियमों के साथ सितंबर में सिनेमा हॉल खोलने की अनुमति दे सकती है, मगर मॉल्स में मल्टीप्लेक्स को अनुमति अभी नहीं होगी। इसके साथ ही गृह मंत्रालय के सूत्र के अनुसार अनलॉक फोर के दौरान दिल्ली में ट्रायल बेसिस पर पंद्रह दिन तक मेट्रो सेवा फिर शुरू की जा सकती है। इसी दौरान एक कोच में सिर्फ पचास लोग को ही यात्रा करने की अनुमति होगी। इसमें जरूरी सेवाओं से जुड़ी कर्मचारियों को यात्रा की अनुमति होगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दिशा निर्देशों को लेकर के अनलॉक फोर जो है, अनलॉक फोर की तैयारी चल रही है। ऐसे में स्कूल कॉलेज फिलहाल बंद ही रहेंगे और राज्य सरकारों के ऊपर ये निर्णय छोड़ा जा सकता है। केंद्र सरकार ऐसा डिसीजन ले रही है तो दिशा निर्देश तय करने की जिम्मेदारी राज्यों की होगी। माना जा रहा है कि अनलॉक फोर की गाइडलाइन में केंद्र सरकार राज्यों को स्कूल को खोलने के लिए जो है एक विकल्प देगी, यानी केंद्र सरकार राज्यों के ऊपर अब छोड़ देगी, राज्य सरकार अपना निर्णय लेगी क्या स्कूल खोलने हैं या नहीं, और राज्यों को स्कूल फिर से खोलने के लिए एक विकल्प दिया जाएगा। हालाँकि केंद्र सरकार ने कहा है कि इस संबंध में ऐसा कोई निर्णय अभी तक नहीं लिया गया है। यह अनुमान लगाया जा रहा है कि केंद्र इस निर्णय को राज्य सरकार के ऊपर छोड़ देगी और राज्य सरकार इसके बाद अपने यहाँ इसकी व्यवस्था शुरू करेगी और अपनी स्थिति के अनुसार निर्णय लेगी। अनलॉक फोर में अगर स्कूल कॉलेज खुलते हैं तो यह राज्य सरकार की जिम्मेदारी होगी कि वह किस प्रकार के दिशा निर्देश और नियम लागू करती है, ताकि बच्चे वायरस के संक्रमण से पूरी तरह से सुरक्षित रहे और कोरोना संकट के दौर में बच्चों से सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखना भी स्कूल और सरकार के लिए एक बड़ी चुनौती होगी। तो अनलॉक फोर में स्कूल कॉलेज खुलने को लेकर फिलहाल अभी कोई आसान नहीं है, लेकिन फिर भी केंद्र सरकार चाह रही है कि वो राज्यों के ऊपर जो है विकल्प छोड़ेगी और राज्य सरकार तय करेगी कि क्या स्कूल कॉलेज खोलने हैं या नहीं। अगर वो खोलती भी है स्कूल राज्य सरकार तो उसे अपने नियम कायदे बनाने होंगे ताकि बच्चे वायरस के संक्रमण से पूरी तरह सुरक्षित रहें। तो ये खबर है दोस्तों, अनलॉक फोर को लेकर तैयारी चल रही है। जल्दी अनलॉक फोर की गाइडलाइन भी इकतीस अगस्त तक आ जाएगी, लेकिन स्कूल कॉलेज खुलने को लेकर अभी भी संशय बरकरार है कि स्कूल कॉलेज खुलेंगे या नहीं। राज्य को विकल्प दिया जाएगा अन्य कई सुविधाएं खोलने के लिए। इसके साथ ही विभिन्न प्रकार की सेवाएं भी ओपन होगी अनलॉक फोर में, लेकिन स्कूल कॉलेज को लेकर जो स्थिति है वो बरकरार है, वो फिलहाल बंद ही रहेंगे। क्या ओपन होंगे या नहीं ये राज्य सरकार पर छोड़ा जा सकता है, जैसा कि केंद्र सरकार बता रही है। तो ये इंपॉर्टेंट जानकारी दी इस वीडियो में सभी साथियों के लिए।
Thank you for watching our channel eteacher. Video अच्छा लगे तो लाइक करें, आगे शेयर करें जानकारी। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.